साथियों, भारतीय कार बाज़ार का ट्रेंड हम देखें तो पिछले कुछ समय से बहुत तेज़ गति से बदला है। अब छोटी कार लेने वाले कुछ लोग थोड़ा बहुत अपना बजट बढ़ा करके एक अच्छी दिखने वाली यानी कि सब 4 मीटर compact suv की तरफ जा रहे हैं और इसमें नई नई गाड़ियां भी आ रही हैं। मारुति के लिए चिंता की बात यह है कि इस सेगमेंट की ब्रेजा है, लेकिन वो अन्य जो इस सेगमेंट की कारें हैं उससे कुछ ज़्यादा महंगी है। हालांकि आपको बता दें कि ब्रेजा की कीमत लगभग 7.5 लाख से शुरू होती है, जबकि इस सेगमेंट की अन्य कुछ कारें ऐसी है जिसकी कीमत 5.5 लाख से शुरू होती है, यानी 2 लाख का बड़ा फ़र्क है। और यही कारण है कि ये जो कारें हैं वेन्यू, सोनेट, नेक्सन, kiger या magnite, ये कारें 20 से 25 हज़ार की यूनिट में बिक रही है। तो ब्रेजा या कहें कि मारुति को ऐसा लग रहा है कि ये जो 20 से 25 हज़ार कारें बिक रही है ये कहीं ना कहीं ब्रेजा के महंगे होने के चलते बिक रही है। तो अब इसने इसका तोड़ भी ढूंढ लिया है, ब्रेजा को अर्बन क्रूजर या XUV 300 या इको स्पोर्ट्स के लिए छोड़ दिया है और इन छोटी कॉम्पैक्ट SUV के लिए एक नई कार अगले साल यानी 2022 के शुरुआत में हम ये मान सकते हैं कि भारतीय कार बाजार में आ जाएगी। साथियों, आपको बता दें कि मारुति ने इस बारे में कोई अचानक से योजना नहीं बनाई है, बल्कि ये जो नई गाड़ी लाने का विचार है ये 2020 से ही चल रहा है और वो तैयारी कर रहे हैं। इसका कोड नेम ytb है, जैसा कि हम जानते हैं इसके बारे में। और 2020 के बाद अब 21 के मध्य तक आते आते इसमें इसकी जो है वो टेस्टिंग आप देख पाएंगे, ये रोड पे टेस्ट करना शुरू कर देंगे और 2022 के मार्च से पहले तक ये कार भारतीय कार बाजार में आ सकती है। ये कार आने के बाद ये तय है कि ये सबसे शानदार कार रहने वाली है और मारुति की जो टॉप 5 कारें हैं उसमें ये भी साथ में रहेगी, चाहे ऑल्टो की या वैगन are, Swift और बलेनो की बात करें तो उसके साथ ये जो ytb आएगी ये उनसे या उनके बराबरी का या उनसे बेहतर परफॉर्मेंस देगी, ये हम मान के चलें, क्योंकि सस्ती कारें बनाने में वैसे भी मारुति को महारत हासिल है। साथियों, सस्ती कार ब्रेजा को सस्ती कैसे करेंगे, तो सबसे पहली बात तो ये कि इंजन थोड़ा हल्का देंगे। इसमें 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलेगा, जो आमतौर पर सब 4 मीटर compact suv के अन्य गाड़ियों में भी है, इसलिए ये कोई बहुत ज़्यादा हल्का इंजन नहीं होगा। इसमें 90 NM का 90 bhp का पावर मिलेगा और 113 NM का टॉर्क मिलेगा। यानी ये इंजन आप स्विफ्ट है, डिज़ायर है, बलेनो है जैसी गाड़ियों में पहले भी आप देख चुके हैं, यही इंजन इस नई ytb में आएगा, जिसके चलते इसकी प्राइस कुछ कम होगी। साथ ही ये इसके ट्रांसमिशन की बात करें तो तय है कि ये मैनुअल के साथ साथ ऑटोमेटिक और CVT transmission में भी उपलब्ध होगी और बलेनो वाले प्लेटफॉर्म पर ही ये गाड़ी बनेगी और ज़्यादातर इसकी जो खूबी है वो हम बलेनो को ध्यान में रखते हुए मान सकते हैं कि उसी तरह से कुछ चीज़ें मिलेगी। यानी कुल मिला के इसका जो डिज़ाइन है वो अलग तरह से होगा, लेकिन फीचर्स लगभग बलेनो वाले आपको इसमें मिल ही जाएंगे। और विस्तार से जैसे ही इसके बारे में जानकारी होती है, साथ ही ब्रेजा से क्या कुछ इसमें फ़र्क रहेगा डायमेंशन का, इंजन का या फिर फीचर्स का, वो भी हम वीडियोस पे काम कर रहे हैं और अगला वीडियो आपके सामने रखेंगे जिसमें आपको बताएंगे कि ब्रेजा और ये ytb नई आने वाली ytb में कितना कुछ फर्क रहेगा। सबसे बड़ा तहलका जैसा कि हमने चर्चा की वो ये होगा कि ये बहुत कम प्राइस में यानी कि 5.5 लाख रुपए के आसपास में लॉन्च हो जाएगी और यही इसकी सबसे बड़ी खूबी होगी। आप जानते हैं मारुति के शोरूम वगैरह हर छोटे छोटे शहरों तक में है। यही कारण है कि जो लोग अभी magnite, kiger जैसी गाड़ियों पर भी महीनों इंतजार करते हैं उन्हें मिल नहीं रही है। तो हम आशा करते हैं कि magnite जैसी गाड़ियों पर जो लंबी वेटिंग है उसे कम करने में ytb बहुत कुछ सहायता कर पाएगी। साथियों, आप यहाँ तक आए इसके लिए आपका धन्यवाद। और ytb के बारे में, इस छोटी sub 4 metre compact suv के बारे में जैसे ही कोई लेटेस्ट न्यूज़ आएगी हम सबसे पहले आप तक पहुँचाएंगे। आप हमसे जुड़े रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। आप सबका दिन शुभ हो। Thank you.